माननीय सभापति महोदय, आज मेरे लिए बहुत हर्ष का विषय है क्योंकि आज ये महान सदन के माध्यम से और ऐतिहासिक सदन के माध्यम से राष्ट्र निर्माण की जो प्रक्रिया चल रही है उसमें मैं भी सम्मिलित होने जा रहा हूं। आज मुझे बोलने का मौका देने के लिए मैं आपके प्रति आभार व्यक्त करता हूं और गुजरात के विधानमंडल और गुजरात की जनता के प्रति भी आभार व्यक्त करता हूं कि आज उन्होंने मुझे यहां चुनकर भेजा तो मैं इस सदन, महान सदन के सदस्य के रूप में आप सबके बीच में खड़ा हूं। माननीय सभापति महोदय, राष्ट्रपति जी के अभिभाषण को अगर ध्यान से देखें तो उन्होंने बहुत सारी चीजों पर इस सरकार की उपलब्धियों को हम सबके सामने रखा है, मगर जब इस पर आमतौर पर सदन के बाहर भी चर्चा होती है तो इस उपलब्धियों पर अनेक प्रकार की टीका टिप्पणियां होती है, कुछ मर्मज्ञ उसका विश्लेषण भी करते हैं और जब मैं वो विश्लेषण को देखता हूं तब मुझे लगता है महोदय, विश्लेषण का स्वागत जरूरी है, मगर उसमें एक अलग दृष्टिकोण भी मैं जोड़ना चाहता हूं। हमने ये देखना पड़ेगा महोदय कि ये जो अभी सरकार की उपलब्धियां है वो सरकार को विरासत में क्या मिला। सरकार ने जब कामकाज संभाला तब सरकार के पास विरासत में क्या था? जिस प्रकार का गड्ढा था वो गड्ढा भरने में ही सरकार का बहुत सारा समय गया है और गड्ढा भरने के बाद इन उपलब्धियों को एक अलग नजरिए से सभापति महोदय देखना पड़ेगा। अब सुनिए, थोड़ा सुनिए ना, हम आपको भी सुनेंगे। सभापति महोदय,
Please, no running commentary while sitting for anybody, it is this side or that side. First time uh, member is speaking, maiden speech, please, I have to name you, please. If anybody speaks while sitting and make comment, that's a very serious matter, not only about this, about any other issue. ये क्या तमाशा है?
सभापति महोदय, दो हज़ार तेरह में देश की जो स्थिति थी उसको हमें याद करना पड़ेगा। दो हज़ार तेरह में देश की स्थिति क्या थी? देश एक ऐसे प्रश्न के औथार के नीचे जी रहा था कि इस देश किस दिशा में जा रहा है, देश का भविष्य क्या होगा, ये महान देश अपनी विकास की गति को कहीं रोक तो नहीं देगा। इस प्रकार का एक भय का अवतार पूरे देश के जनमानस पर छाया हुआ था। महिलाएं अपने आप को असुरक्षित महसूस करती थी, सीमाओं की सुरक्षा का कोई ठौर ठिकाना नहीं था। सीमा की रक्षा करने वाले जवान, सीमा की रक्षा का रक्षा करने वाले जवान सरकार की अनिर्णायकता के कारण अपने शौर्य का प्रदर्शन भी नहीं कर सकते। युवा आक्रोशित था। बारह लाख करोड़ रुपए के घपले, घोटाले, भ्रष्टाचार, स्कैम की एक सीरीज एक सीरीज इस देश की जनता के मानस पटल पर बहुत बड़े सवाल कर रही थी। और उसी वक्त उसी वक्त एक सवाल खड़ा होता था कि इस सरकार को पॉलिसी पैरालिसिस हो गया है, नीतिगत बाबतों में सरकार को लकवा लग गया है और पूरे देश ने मानो एक साथ निर्णय किया कि देश की परिस्थिति को बदलना चाहिए। इतने में ही दो हज़ार चौदह में चुनाव आया और दो हज़ार चौदह के चुनाव चुनाव में इस देश की महान जनता ने एक ऐतिहासिक निर्णय किया। महोदय, तीस साल से इस देश में अस्थिरता चल रही, तीस साल से इस देश की जनता ने किसी भी एक दल को बहुमत नहीं दिया था और आजादी के बाद कभी भी इस देश की जनता ने किसी गैर कांग्रेसी दल को बहुमत नहीं दिया था। ये सारी बातों को दो हज़ार चौदह के चुनाव में कश्मीर से कन्याकुमारी और असम से द्वारिका तक पूरे देश की जनता ने एक मैंडेट देकर ध्वस्त कर दिया। पहली बार आजादी के बाद किसी गैर कांग्रेसी दल की सरकार बनी और वो भारतीय जनता पार्टी की सरकार श्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में बनी। सभापति महोदय, तीस साल के बाद किसी एक दल को पूर्ण बहुमत मिला, किसी एक दल को मैंडेट मिला कि आई पॉलिसी के आधार पर इस देश को आगे ले जाइए। आप इस देश के जनता के मन में जो सारे सवाल हैं, इस देश की जो समस्याएं हैं, इसका समाधान ढूंढे। और ये मैंडेट अपने आप में एक बहुत बड़ा ऐतिहासिक मैंडेट था, मगर मैंडेट सिर्फ भारतीय जनता पार्टी को मिला था। हम चुनाव में गठबंधन के साथ गए थे, पूर्ण बहुमत भारतीय जनता पार्टी को मिलने के बावजूद हमने एन डी ए को सरकार में सम्मिलित किया और हमारी भावना को उजागर करते हुए सारे एन डी ए के साथी आज इस सरकार की यात्रा को आगे बढ़ाए हैं। महोदय, जब ये सरकार की रचना हो रही थी, उसका एक महत्वपूर्ण अंग होता है नेता का चुनाव। वैसे तो भारतीय जनता पार्टी ने पहले ही अपने प्रधानमंत्री पद के प्रत्याशी का नाम घोषित कर दिया था, परंतु यहीं पर सेंट्रल हॉल में एन डी ए के सारे चुने हुए सांसदों की बैठक हुई और उसमें नेता चयन की प्रक्रिया हुई। मुझे गौरव है कि मैं भी वो प्रक्रिया का एक हिस्सा था। सभापति महोदय, जब श्री नरेंद्र मोदी जी को सदन का नेता चुना गया, एन डी ए संसदीय दल का नेता चुना गया, उस वक्त नरेंद्र भाई ने एक ऐतिहासिक भाषण किया था। उन्होंने कहा था कि सरकार जो बनने जा रही है वो सरकार गरीबों की सरकार होगी, वो सरकार किसानों की सरकार होगी, वो सरकार दलित, पिछड़े और आदिवासियों की सरकार होगी, वो सरकार युवा की सरकार होगी, वो सरकार महिलाओं की सरकार होगी और ये सरकार गांधी और दीनदयाल के स्वप्न को पूरा पूर्ण करने वाली सरकार होगी और गांधी और दीनदयाल जी के दिखाए हुए रास्ते पर चलने वाली सरकार होगी। और मुझे कहते हुए आनंद है सभापति महोदय, साढ़े तीन साल हो गए हैं। साढ़े तीन साल ये सरकार अंत्योदय के सिद्धांत के आधार पर चली। क्या है ये अंत्योदय? अंत्योदय का सिद्धांत क्या है? मैं अगर उसको सरल भाषा में रखना चाहूं इस सदन के सदस्यों के सामने आपके माध्यम से, तो अंत्योदय का सिद्धांत है विकास की पंक्ति में जो अंतिम खड़ा है उसको विकास की पंक्ति में जो अग्रिम खड़ा है उसके बरोबर कर देना, सबको एक समान विकास की तक मिले, इस प्रकार से आगे बढ़ना। माननीय सभापति महोदय, साढ़े तीन साल के बाद आज पीछे मुड़ कर देखते हैं तो आश्चर्यचकित रह जाते हैं। सभापति महोदय, इस देश का संसदीय लोकतंत्र का इतिहास कोई अब इतना छोटा नहीं है। सत्तर साल हो गए हमारे संसदीय लोक लोकतंत्र को। सत्तर साल में कई सरकारें आई और कई सरकारें गई। सरकारें जब पच्चीस, तीस, पैंतीस साल चलती है तब दो तीन ऐसे बड़े काम होते हैं कि जिसको इतिहास में दर्ज करना पड़ता है। ये सरकार साढ़े तीन साल चली है, पचास से ज्यादा ऐसे काम है जिसको इस देश के इतिहास में स्थान मिले। माननीय सभापति महोदय, ये सरकार ने अपने अंत्योदय के लक्ष्य को पूर्ण करने के लिए, अंत्योदय के सिद्धांतों को लागू करने के लिए, शुरू से ही गरीबों के जीवन स्तर को उठाने के लिए बहुत सूझबूझ के साथ, एक सातत्य के साथ, टुकड़ों टुकड़ों में नहीं, कंटिन्यूटी के साथ विकास करने का तय किया। और सबसे पहला काम किया जनधन बैंक अकाउंट। सभापति महोदय, इस देश के सत्तर साल के आजादी के अंदर पचपन साल एक ही पार्टी का राज रहा, एक ही पार्टी का राज रहा। और इसको मैं थोड़ा एक्सटेंड करूंगा सभापति महोदय, तो एक ही परिवार का शासन रहा है। मुझे कहने में भी कोई झिझक नहीं है। सत्तर साल की आजादी के बाद, पचपन साल के कांग्रेस के शासन के बाद साठ प्रतिशत लोग ऐसे थे जिनके घर के अंदर एक भी बैंक बैंक अकाउंट नहीं था। व्यक्ति छोड़ दीजिए साहब, पूरी फैमिली के अंदर, पूरे घर के अंदर एक भी बैंक अकाउंट नहीं। सरकारें किस तरह से चली होगी, सरकारों का विजन क्या होगा, सरकारों का दृष्टिकोण क्या होगा कि सत्तर साल की आजादी के बाद एक गरीब के घर में बैंक अकाउंट नहीं दे पाए। प्रधानमंत्री ने जब लाल किले की प्राचीर से घोषणा की कि जन धन योजना की हम शुरुआत करेंगे और हर घर में मिनिमम एक बैंक अकाउंट पहुंचाएंगे, तब मेरा मन भी आशंकित था, जो साठ साल में नहीं हुआ वो कैसे हो जाएगा। मगर आज देखिए साहब, इकतीस करोड़ बैंक अकाउंट इस देश में गरीबों के खोले गए हैं। हर परिवार में एक बैंक अकाउंट उपलब्ध है। शायद ही कोई एक व्यक्ति होगा जिसका बैंक अकाउंट नहीं था। और हमारी मीमांसा की जाती थी, हम पर टीका टिप्पणियां की जाती थी, बैंक अकाउंट को दे, दे, दे दिया, पैसे कहां से आएंगे, अंदर गरीब क्या रखेगा। ऐसे तो हमने जीरो बैलेंस की व्यवस्था की थी, मगर सभापति महोदय मैं कहना चाहता हूं, कि आज ये जो धन जन धन अकाउंट खुले, तिहत्तर इकतीस करोड़ जनधन अकाउंट खुले हैं, उसमें तिहत्तर हज़ार करोड़ रुपया गरीब की दिहाड़ी कमाई का पड़ा है। वो अपनी झोपड़ी में रखता था, अपने गल्ले में रखता था, कोई चोरी कर जाता था, साहूकार के वहां वो लूट जाता था। आज वो पैसा सुरक्षित बैंक अकाउंटों में पड़ा है और वो अपने आप को इस देश के अर्थतंत्र के साथ जुड़ा हुआ पाता है। सभापति महोदय, जब ये योजना शुरू हुई तब दो हज़ार चौदह में सतहत्तर प्रतिशत जीरो जीरो बैलेंस अकाउंट थे और आज उसकी संख्या घटते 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 बीस प्रतिशत से कम हो गई है। सभापति महोदय, सभी गरीब अपने बैंक अकाउंट का उपयोग करने लगे। मैं मानता हूं ये बहुत बड़ी उपलब्धि है सभापति महोदय। इस देश में जिस प्रकार से वोट बैंक की पॉलिटिक्स चली, इसमें कुछ भी किसी को छोड़ने के लिए कहना सभापति महोदय बहुत कठिन होता जा रहा था। कटु कहना, कटु बात सुनना, इसका स्वभाव ही हमारा धीरे धीरे लुप्त होता दिखाई पड़ता था। सबसे इतिहास में जाकर देखे, पास्ट में जाकर देखे, भूतकाल में जाकर देखे तो सबसे अंतिम घटना है जब लाल बहादुर शास्त्री इस देश के प्रधानमंत्री थे। उन्होंने पाकिस्तान के साथ युद्ध के वक्त कहा था कि इस देश के पास चावल नहीं है, शनिचर को सभी लोग उपवास करें और एक समय का खाना छोड़ दे। और शास्त्री जी की इस अपील को सोमवार सोमवार को त्रिपाठी, धन्यवाद त्रिपाठी जी, सोमवार को मेरा जन्म नहीं हुआ था उस वक्त, इसलिए सोमवार को खाना छोड़ दे और सभी लोगों ने इसका सम्मान रखा था। शास्त्री जी के बाद पहली बार ऐसी हिम्मत इस देश के अभी के प्रधानमंत्री और हमारे नेता नरेंद्र मोदी जी ने हुई। उन्होंने कहा जो संपन्न लोग हैं, जिन पर ईश्वर की कृपा है, जिनको आर्थिक रूप से कोई प्रश्न नहीं है, वो लोग अपनी गैस की सब्सिडी छोड़ दे। ये गैस की सब्सिडी सरकार गरीबों को देना चाहती है, आदिवासियों को देना चाहती है, दलितों को देना चाहती है, ग्रामीण गरीबों को देना चाहती है। और मुझे कहते हुए हर्ष है सभापति महोदय कि एक करोड़ तीस लाख लोगों ने प्रधानमंत्री की अपील को सम्मान देते हुए गैस की सब्सिडी को छोड़ा है। और उसके बाद क्या किया? कोई और प्रधानमंत्री होता तो वित्तीय घाटा कम कर लेता, अपने तिजोरी में उसको जमा कर लेता। भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, एन डी ए की सरकार है, हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इस सब्सिडी जो बची और इसके अंदर खजाने का और पैसा लगाकर उज्ज्वला योजना लेकर आए। सभापति महोदय, सत्तर साल की आजादी के बाद डेढ़ करोड़ से ज्यादा ग्रामीण गरीबों के पास गैस नहीं था, अपनी झोंपड़ी में गैस का चूल्हा नहीं था, स्वच्छ ईंधन नहीं था। भारतीय जनता पार्टी और एन डी ए की सरकार ने, हमारे प्रधानमंत्री जी ने एक संवेदनशील फैसला लिया कि पांच साल में पांच करोड़ गरीब महिलाओं को गैस का सिलेंडर देने का हम काम करेंगे। और उसमें से साढ़े तीन साल हुए हैं, तीन करोड़ तीस लाख लोगों को गैस का सिलेंडर देने का काम समाप्त कर दिया गया है। और इसी बजट में सरकार ये पांच करोड़ की जगह ये लक्ष्यांक को आठ करोड़ तक बढ़ाने के लिए आगे बढ़ी है। सभापति महोदय, यहां हमारे सदन में बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिनको ऐसा लगता है कि इक्कीसवीं सदी में गैस का सिलेंडर विकास का पैमाना हो सकता है। मैं कोई गरीब के घर में पैदा नहीं हुआ सभापति महोदय, मगर गरीबी को मैंने देखा है। डांग के जंगलों में जीते हुए आदिवासियों को देखा है, पूर्वांचल में गरीबों को देखा है। एक बूढ़ी मां जब अपनी झोंपड़ी के अंदर कंडे और टहनियां जलाकर रसोई बनाती है, खाना पकाती है और उसकी पूरी झोंपड़ी जब धुएं से भर जाती है सभापति महोदय, पूरी आदत न होने के बावजूद भी चार सौ सिगरेट जितना धुआं वो मां के फेफड़े के अंदर घुस जाता है और उसके स्वास्थ्य को सहन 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 हानि करता रहता है। सभापति महोदय, करोड़ों माओं को धुआं मुक्त घर देकर उनके बच्चों के लिए, उस घर के बूढ़ों के लिए और महिला के लिए स्वयं के लिए एक स्वयं स्वच्छ घर का निर्माण करने का काम प्रधानमंत्री जी के इस फैसले ने किया है। और मुझे इस बात का विशेष आनंद है कि ये जो तीन करोड़ तीस लाख कनेक्शन दिए, उसमें से तीस प्रतिशत अनुसूचित जाति की महिलाओं को मिला है, तीस प्रतिशत, और तेरह प्रतिशत तेरह प्रतिशत अनुसूचित जनजाति की महिलाओं को देने का काम भारतीय जनता पार्टी की नरेंद्र मोदी सरकार ने किया है। सभापति महोदय, ऐसा ही एक फैसला हुआ शौचालय का, स्वच्छता के अभियान के साथ इसको जोड़ा गया, मगर ये स्वच्छता के अलावे भी अपने गरीब के जीवन में एक बहुत बड़ी त्रासदी है। सभापति महोदय, घर में शौचालय न होना, आज दिल्ली लुटियन में रहने वाले लोगों को इसका महत्व मालूम नहीं पड़ता है। काफी लोग ऐसे हैं जिनको इस तकलीफ का ज्ञान ही नहीं होगा। परंतु सभापति महोदय, एक घर गरीब घर की कल्पना करिए, एक सोलह साल की बच्ची सुबह में कुदरती प्रक्रिया के लिए गांव के बीच में से गुजरकर खुले में शौच क्रिया के लिए बैठती है, पूरे गांव की नजर उस पर गड़ती है, वो बच्ची अपनी आंखें झुका देती है। धीरे धीरे कर कर इसका आत्मविश्वास हर रोज तिल तिल कर टूटता है। वो बच्ची को अभी तय करना है कि मुझे कलेक्टर बनना है, डी एस पी बनना है, डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है, देश के विकास में किस तरह से मैं अपना योगदान करूंगी, उसका आत्मविश्वास सोलह साल की उम्र में ही टूट जाता है। वो देश की विकास की प्रक्रिया में हिस्सेदार आत्मविश्वास के साथ नहीं हो सकती। इसके दर्द को कोई सरकार इतने सालों तक नहीं समझी। किसी ने, बहुत सारे लोग योजना लेकर आए, मैं ऐसा नहीं कहता है पहली योजना है, मगर योजना का स्केल दिखे सभापति महोदय, दो हज़ार बाईस में हर घर में शौचालय हम कर देंगे और सात करोड़ शौचालय को समाप्त कर दिया गया। सभापति महोदय, बहुत बड़ी उपलब्धि है।
जो आंकड़े देखते हैं उनको ये उपलब्धि नहीं दिखाई पड़ेगी, परंतु एक घर में शौचालय पहुंच पहुंचने से स्वास्थ्य तो सुधरता ही सुधरता है, महिलाओं को सम्मान के साथ जीने का अधिकार भी पहुंचता है। और इसीलिए उत्तर प्रदेश सरकार ने एक स्तुत्य कदम उठाया है। मैं यहां इसलिए कहना चाहता हूं कि देश भर में संदेश जाए, उन्होंने शौचालय को एक नया नाम देने का काम किया है, उन्होंने शौचालय को इज्जत घर का नाम देने का काम किया है। महिलाओं को सम्मान के साथ जीने का काम ये भारतीय जनता पार्टी की नरेंद्र मोदी सरकार ने शौचालय योजना के माध्यम से किया है। सभापति महोदय, गरीब के लिए घर बहुत महत्वपूर्ण। कहीं वृक्ष के नीचे प्लास्टिक की टर्पलिन पर सो जाना, कहीं ब्रिज के नीचे सो जाना, कहीं फुटपाथ पर या कहीं सर्दियों में बने हुए अस्थायी आवासों में रहना, ये उसका भाग्य बन गया था। हर व्यक्ति को घर देने का स्वप्न भी इस सरकार ने ही देखा है और द्रुत गति से इसकी समाप्ति की ओर हम आगे बढ़ रहे हैं। ग्रामीण विस्तारों में एक करोड़ पैंतीस लाख आवास की योजना को मंजूर कर दिया गया है और शहरी क्षेत्रों में सत्तर लाख आवासों की बनाने का काम शुरू कर दिया है। सभापति महोदय, बेरोजगारी इस सदन की चार दीवारों ने शब्द प्रयोग बहुत बार सुना होगा, बहुत बड़े बड़े अभ्यस्त भाषण भी देखे होंगे बेरोजगारी पर, सुने भी होंगे। आप अब पूरा सुन लो भैया, बहुत आंकड़ों के भाषण भी सुने होंगे, बड़े बड़े विद्वान अर्थशास्त्रियों को भी सुना होगा, मगर इसकी ये समस्या का समाधान कोई नहीं कर सकता। मैं अभी सुन रहा था इस सदन के सदस्य आनंद शर्मा जी और बाकी सदस्य जब चर्चा कर रहे थे, उन्होंने बेरोजगारी का मुद्दा बहुत तरीके से उठाया और वाजिब है, समस्या है देश में बेरोजगारी की, मैं इनकार नहीं करता, मैं मानता हूं इस देश में बेरोजगारी की समस्या है, मगर पचपन साल आपके शासन करने के बाद भी अगर ये समस्या है तो मैं कहना चाहता हूं इसका समाधान किसने नहीं ढूंढा। हम तो छह साल, सात साल, आठ साल से काम कर रहे हैं। ये देश का चलाने का सौभाग्य हमें आठ साल के लिए मिला है। इतनी विकराल समस्या कोई आठ साल में नहीं हुई है। पचपन साल जिस पार्टी ने इस देश पर शासन किया वो आज समस्या उठा रही है, इसका मुझे आनंद है, मगर हमने इसका समाधान ढूंढा। सभापति महोदय, स्किल इंडिया, बेरोजगार युवाओं को स्किल स्किल तजज्ञ बनाना, स्टार्टअप, स्टैंडअप और अंत में मुद्रा बैंक। मैं इस मुद्रा बैंक के लिए विशेष इस सभागृह का ध्यान दिलाना आकृष्ट करना चाहता हूं सभापति महोदय, इसलिए क्योंकि इंदिरा जी का जमाना था, हमारी भूतपूर्व प्रधानमंत्री थी, उन्होंने एक बहुत अच्छा काम किया था, इस देश की बैंकों का राष्ट्रीयकरण कर दिया था। और उस वक्त क्या उनका भाषण था कि बैंकों का राष्ट्रीयकरण होने के बाद बैंकों के दरवाजे गरीब के लिए खुल गए हैं, मगर इतने सालों तक बैंकों के दरवाजे गरीबों के लिए नहीं खुले। ना उसके पास अकाउंट था, ना लोन मिलती थी। लोन लेने जाते ही उसके पास से इनकम टैक्स नंबर मांगा गया था। अरे भैया, उसका सवाल ही वो है कि इसके पास इनकम नहीं है, इनकम टैक्स नंबर कहां से लाए? उसके पास इनकम नहीं है, वो तो उसका प्रश्न है। और ये बेरोजगार युवा दिशाविहीन होकर भटकते थे। आज मुद्रा बैंक के कारण साढ़े दस करोड़ युवाओं को से लेके दस लाख तक का लोन देने का काम समाप्त कर दिया गया है। लगभग साढ़े चार लाख करोड़ लोन दिया गया है। सभापति महोदय, इसमें ना गारंटी देनी है, ना गारंटर लाना है, सूद भी कम रखा है। अभी अभी मैं पढ़ रहा था, चिदम्बरम साहब का ट्वीट पढ़ रहा था कि मुद्रा बैंक के तहत पकौड़े लगाने का किसी ने ठेला लगा दिया, इसको रोजगारी कहते हैं। हाँ, मैं मानता हूं कि बेरोजगारी से तो अच्छा है कि कोई युवा मजदूरी कर कर, मेहनत कर कर Pakoda लगा, अपने श्रम परिश्रम से पसीना बहा कर हजारों लाखों करोड़ों युवा जो स्वरोजगारी की दिशा में आगे बढ़ रहे हैं, Pakoda बना रहे हैं, छोटी छोटी स्वरोजगारी ले रहे हैं, उसको आप भिक्षुक के साथ कंपेयर करेंगे? किस प्रकार की यह मानसिकता है? सभापति महोदय, Pakoda बनाना कोई शर्म की बात नहीं है, इसको भिक्षुक के साथ कंपेयर करना शर्म की बात। सभापति महोदय, वो बेरोजगार था, Pakoda बना रहा है, उसकी दूसरी पीढ़ी आगे आएगी, इस देश का बड़ा उद्योगपति बनेगी। कोई चाय वाले का बेटा आज प्रधानमंत्री बनकर इस सदन में बैठा है। इनको मालूम नहीं है Pakoda बनाने वाले का उतना ही महत्व है।
Please, please. अरे भाई प्लीज, ये क्या बीमारी आपको?
सभापति महोदय,
आपके नेता है वो बाद में बोलेंगे, इफेक्टिवली काउंटर करेंगे, आपको क्यों चिंता है? उनको ऊपर सामर्थ्य के ऊपर आपको विश्वास होना चाहिए, प्लीज।
सभापति महोदय, मैं मानता हूं कि अपने परिश्रम से, अपने पसीने से अपने जीवन का ज्ञापन करने वाला हर व्यक्ति उतना ही बड़ा है जितने हम इन सदन में बैठे हुए लोग हैं। सभापति महोदय, जहां तक बिजली का सवाल है, बिजली का सवाल है, इस देश में सत्तर साल की आजादी के बाद जब हमें इस देश की जनता ने शासन दिया, भारतीय जनता पार्टी और एन डी ए के साथी दलों को शासन दिया, उस वक्त इस देश के अंदर अठारह हजार गांव ऐसे थे जहां बिजली छोड़ दीजिए, बिजली का खंभा या वायर भी नहीं पहुंचा था। अठारह हजार विलेज। और सभापति महोदय, मुझे आनंद है कि ये सरकार ने साढ़े तीन साल में अठारह हजार में से सोलह हजार गांवों में बिजली पहुंचाने का काम समाप्त कर दिया। अरे कोई कोरा वादा नहीं है, सरकार के विभाग के साइट पर इसके सूची पड़ी हुई, प्रांत सह सूची पड़ी है। सोलह हजार गांवों में बिजली पहुंचाने का काम समाप्त कर दिया है। अठारहवीं सदी में जीते हुए वो गांवों को इक्कीसवीं सदी में लाने का काम इस देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया है। सभापति महोदय, इसके बाद बिजली गांव में तो पहुंच गई, घर का क्या? घर में जब तक बिजली नहीं पहुंचती उसके जीवन स्तर को ऊपर नहीं उठाया जा सकता। बिजली के साथ शिक्षा जुड़ी है, बिजली के साथ स्वास्थ्य जुड़ा है, बिजली के साथ स्वच्छता जुड़ी है। ये सारी चीजों को गरीब के घर में कैसे पहुंचाए? इसके लिए सौभाग्य योजना का विचार आया और सौभाग्य योजना के तहत दो हज़ार बाईस तक इस देश के हर गरीब को मुफ्त बिजली का कनेक्शन देने का निर्धार सरकार ने किया है और चार करोड़ करोड़ कनेक्शन सोलह हजार करोड़ रुपए की कॉस्ट से देने की शुरुआत हो गई। सभापति महोदय, मैं मानता हूं हर घर गरीब के घर में शौचालय पहुंचाना, हर गरीब के घर में गैस पहुंचाना, हर गरीब के घर में रोजगारी पहुंचाना, हर गरीब के घर में बिजली पहुंचाना, हर गरीब के घर में स्वास्थ्य पहुंचाना, इसी के लिए तो देश को आजाद करने के लिए हमारे पुरखों ने लड़ाई लड़ी थी। सभापति महोदय, ये लड़ाई इसीलिए लड़ी और ये सरकार उसी दिशा में जा रही है। सुरक्षा योजना के तहत जब कोई गरीब अकस्मात इसका होता है या बीमार हो जाता है तो उसके लिए क्या करना है? तो सरकार ने दो योजनाएं लाई। सरकार बहुत कम मामूली से प्रीमियम के अंदर प्रधानमंत्री सुरक्षा योजना के तहत तेरह करोड़ से ज्यादा गरीबों को सुरक्षा देने का काम समाप्त कर दिया गया है और प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना के तहत साढ़े पांच करोड़, कुल मिलाकर अठारह करोड़ से ज्यादा गरीबों को सुरक्षित करने का काम। जन औषधि केंद्र के माध्यम से तीन हजार से ज्यादा, पीएम बीजेपी केंद्र से आठ सौ से ज्यादा दवाइयां, आठ सौ से ज्यादा दवाइयां दस प्रतिशत से तीस प्रतिशत दाम पर गरीब के लिए उपलब्ध करा दी हैं। भगवान न करे कोई गरीब को दिल की बीमारी हो जाए, स्टेंट रखने का समय आ जाए, तो स्टेंट की कॉस्ट समझकर ही उसको सुनकर ही उसको पहले अटैक आ जाता था। आज जो चार लाख रुपए का स्टेंट था वो चालीस हजार रुपये में और सत्तर हजार के स्टेंट को आठ हजार रुपये में गरीब के लिए ये सरकार ने महोदय उपलब्ध करा है। घुटने जो आर्टिफिशियल घुटने बिठाने हैं उसको भी, इसका भी खर्चा बहुत कम कर दिया है। और इस बजट के अंदर सभापति महोदय, मैं बड़े ध्यान से इस सदन को देख रहा था जब बजट वित्त मंत्री जी पेश कर रहे थे। इस बजट के अंदर प्रधानमंत्री जी एक आयुष्मान भारत की योजना लेकर आए हैं। इस देश के चालीस करोड़ लोगों को पांच लाख रुपए की स्वास्थ्य का खर्चा बीमा के माध्यम से मुफ्त में देने की योजना। मैं मानता हूं सभापति महोदय कि पूरी दुनिया में जितने भी लोकतंत्र है उस सबको लोकतंत्र की योजनाओं को कोई खंगाल कर देख ले, पचास करोड़ लोगों को बीमा सुरक्षा देना, हेल्थ बीमा देना और पांच लाख रुपए का देना किसी भी सरकार में साहस नहीं है जो भारतीय जनता पार्टी और एन डी ए की सरकार ने किया, हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया। और इसी के कारण मुझे मालूम है अभी सामने से थोड़ा आवाज आएगा, इसी के कारण ये आयुष्मान भव भारत को अब नमो हेल्थ केयर के नाम से इस देश की जनता बुलाने लगी है। सभापति महोदय, न्यूनतम वेतन कम्युनिस्टों के समर्थन वाली यू पी ए वन की सरकार ने भी न्यूनतम वेतन में इतना इजाफा नहीं किया था जितना भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने। चालीस प्रतिशत बढ़ोतरी की गई है सभापति महोदय। और इस प्रकार से गरीब कल्याण के लिए सरकार ने अंत्योदय के सिद्धांतों को, दीनदयाल जी के सिद्धांतों को चरितार्थ करने, बहुत सारी सूची है मगर मैं थोड़ा ही लेकर आया हूं सभापति महोदय, क्योंकि समय बाकी लोग भी बोलेंगे, मगर मैं इतना जरूर कहना चाहता हूं, गरीबी हटाओ के नारे से सत्ता में तो बहुत लोग आए थे, गरीबी हटाने का, गरीब का जीवन स्तर उठाने का काम भारतीय जनता पार्टी की नरेंद्र मोदी सरकार ने। सभापति महोदय, हमारा देश कृषि प्रधान देश है। देश की सत्तर प्रतिशत आबादी कृषि पर निर्भर है। सत्तर प्रतिशत लोगों का जीवन यापन कृषि के और कृषि पर आधारित उद्योगों में, व्यवसायों में होता है। और कृषि को बढ़ावा देने के लिए इस देश की सरकार ने, भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने साढ़े तीन साल साढ़े तीन साल तक सातत्यपूर्ण तरीके से सभी अंग उपांगों को समाविष्ट करते हुए कृषि में किसान की आय दोगुनी करने की दिशा में एक बहुत मजबूत कदम उठाए। महोदय, प्रधानमंत्री इरिगेशन योजना एक अपने आप में एक विशिष्ट प्रकार की योजना है, जिसके तहत लगभग लगभग तेरह लाख हेक्टर भूमि को माइक्रो इरिगेशन से माइक्रो इरिगेशन इसमें बिछाया गया है। इसके माध्यम से पानी की तो बचत होगी ही और उपज में भी बढ़ोतरी होगी। सभापति महोदय, दो सौ पचासी नई परियोजना जिसके पीछे एक करोड़ अट्ठासी लाख हेक्टर भूमि को सिंचाई से युक्त कर दिया जाएगा। ये बहुत बड़ी परियोजना प्रधानमंत्री इरिगेशन योजना के तहत शुरू हुई है, जिससे किसानों की किस्मत बदलने वाली है। तीस नदियों को जोड़ने के कार्यक्रम अटल जी की सरकार जाने के बाद नदियों को जोड़ने के कार्यक्रम को छोड़ दिया गया था। भारतीय जनता पार्टी की सरकार, नरेंद्र मोदी सरकार, एन डी ए की सरकार आने के बाद इन नदियों को जोड़ने का कार्यक्रम फिर से एक बार शुरू किया गया। सभापति महोदय, तीन योजनाएं शुरू हो चुकी है और तीस योजनाएं आने वाले दो साल के अंदर हम हाथ में लेने वाले हैं। इससे इरिगेटेड लैंड के अंदर बहुत बड़ी बढ़ोतरी होने वाली है। प्रधानमंत्री सभापति महोदय, जब कुदरती आपदा आती है तब किसान के साथ कोई नहीं होता है, ऊपर भगवान होता है, धरती माता होती है। सालों से इसके राहत के नॉर्म्स को बदला नहीं गया था। भारतीय जनता पार्टी की एन डी ए की सरकार बनने के बाद पहले ही साल में राहत के लिए जो नॉर्म बने थे उसको मदद करने के लिए उसमें जो अमाउंट है उसको डेढ़ गुना किया गया और क्षेत्रफल के अंदर चार गुना बढ़ोतरी कर गई। दोनों तरीके से उसको राहत देने के लिए बहुत बड़ा प्रयास किया गया है। वैज्ञानिक असेसमेंट की भी एक नई पद्धति लाए हैं जिससे जिसका नुकसान हुआ है उसको तुरंत राहत मिल पाए। प्रधान सभापति महोदय, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, बहुत सारी फसल बीमा योजनाएं देश में आई। हो सकता है अभी जो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना आई है इससे भी अच्छी योजना लाने का सौभाग्य हमारी ही सरकार को शायद हो सके दो हज़ार उन्नीस के बाद फिर से मिले, मगर मैं इतना निश्चित कह सकता हूं कि ये प्रधानमंत्री फसल योजना अपने आप में एक संपूर्ण प्रधानमंत्री फसल योजना है। बुआई से लेकर खलियान तक कहीं पर भी पूरी प्रक्रिया में, बुआई से लेकर खलियान तक पूरी प्रक्रिया में कहीं भी आपदा आ जाती है, किसी भी प्रकार की आपदा आ जाती है तो किसान को अपना फसल बीमा मिल पाए, इस प्रकार की व्यवस्था इसके अंदर करी है। और हर गांव का अलग सर्वे किया जाना, पहले ब्लॉक्स के सर्वे होते थे, ब्लॉक के सर्वे की जगह हर गांव का सर्वे करने का निर्णय किया गया है सभापति महोदय। और मुझे कहते हुए आनंद है कि पहले एक आध करोड़ के आसपास किसान इसका फायदा उठाते थे। दो हज़ार सोलह सत्रह में पांच करोड़ सत्तर लाख किसानों ने इसका फायदा उठाया है और तेरह हजार करोड़ से ज्यादा भुगतान किया गया है। सभापति महोदय, किसान जो उत्पादन करता है उसको अगर अच्छे दाम नहीं मिलते हैं तो किसान के हिस्से में कुछ नहीं आता। और धीरे धीरे इस देश की सभी मंडियों को ई मंडी में तब्दील करने के लिए सरकार ने एक योजना बनाई है। अभी काम थोड़ा धीरे चल रहा है मगर दिशा सही है। चार सौ पचपन मंडियों को ई मंडी में कन्वर्ट कर दिया गया है और इकतीस हजार करोड़ रुपयों का बिक्री और क्रय इस ई मंडियों के माध्यम से गत वित्तीय साल के अंदर हुआ है। मैं मानता हूं ये बहुत बड़ी उपलब्धि है। सभापति महोदय, यूरिया, जब से मैं सार्वजनिक जीवन में हूं यूरिया की किल्लत को हमने देखा है। गुजरात में तो यूरिया के कारखाने अभी भी चल रहे हैं, फिर भी गुजरात में किल्लत होती थी। जो उत्तर के राज्य है वहां पर तो यूरिया के लिए लाठी भांजने का समय आता था, चाहे रबी हो या खरीफ, किसान को आंदोलन करे बगैर यूरिया नहीं मिलता था। यूरिया का उत्पादन तो कम था ही, परंतु यूरिया की कालाबाजारी भी बहुत बड़ी मात्रा में चल रही थी। सभापति महोदय, एक ही निर्णय किया गया, नीम coated urea. Neem coated urea कारण यूरिया का इंडस्ट्री में उपयोग समाप्त हो गया, कर ही नहीं सकते आप। ये नीम कोटेड यूरिया के कारण इंडस्ट्री में जाने वाला यूरिया बाजार में आ गया। इसके कारण आज सब किसानों को यूरिया मिलता है। यूरिया का उसका खपत भी कम हो गया है और उसकी पेस्टिसाइड्स का खर्च भी कम हो गया है।